Morning dear students and respected parents. तो हम कंप्यूटर का चैप्टर नंबर टू आगे कंटिन्यू करते हैं। आज हम पढ़ते हैं द कंप्यूटर फोल्डर के बारे में, ठीक है। Whenever you save a file it is generally stored in the hard disk of computer. जब भी आप कोई फाइल सेव करते हैं पेंट वेंट बना के, तो वो कहाँ सेव होता है? हार्ड डिस्क में। The computer folder allows you to see the contents stored in the computer. और कंप्यूटर आपको अलाउ करता था कि जो भी कंटेंट, जो भी फाइल सेव है उसे आप देख सकते हैं। It display all drives, files and folders of the computer. ये सारी चीज़ें दिखा देता है कि कहाँ पे फाइल्स और फोल्डर्स है। तो इसे देखने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम स्टार्ट बटन दबाएंगे जो कि डेस्कटॉप के सबसे नीचे में आता है। फिर स्टार्ट बटन दबाते ही स्टार्ट मेन्यू आ जाता है, ठीक है। Click computer from the right pane of the menu. अब इसके मेन्यू में हम कंप्यूटर को क्लिक करते हैं, ठीक है। अब देखिए एक कुछ इस तरीके का विंडो ओपन होता है जिसके सारी डिटेल्स आपको बताते हैं इसमें क्या-क्या होता है। देखिए ये होता है डिटेल्स पेन, ठीक है, यहाँ पे सारे डिटेल देते हैं। ये नेविगेशन पेन, यानी यहाँ आप कोई भी ड्राइव्स में जा सकते हैं। ये है बैक बटन, यहाँ से आप बैक कर सकते हैं। ये है फॉरवर्ड बटन, ठीक है, जहाँ से आप आगे बढ़ा सकते हैं। ये एड्रेस बार है कि आप कंप्यूटर के कौन से फाइल के कौन से फोल्डर में हैं। ये सर्च बॉक्स है, यहाँ से आप कोई भी फाइल फोल्डर को सर्च कर सकते हैं। व्यू बटन है, यहाँ पे कैसा आपको व्यू करना है, एक के बाद एक व्यू करना है या एक के बगल में एक व्यू करना है, बड़ा व्यू करना है, छोटा व्यू करना है, ये। फिर यह है कमांड बार, जहाँ आप कमांड दे सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ओपन होता है। फिर यहाँ हमें शो करता है हार्ड डिस्क, डीवीडी, जो भी हमारे पास है उनके लोकेशन सर्च करते, ये दिखाता है, ठीक है, पूरी डिटेल्स दिखाता है आपको। उसके बाद देखिए क्रिएटिंग अ न्यू फोल्डर और अ फाइल। कभी भी नया फोल्डर या नया फाइल क्रिएट करना तो क्या क्या करना पड़ रहा है। Double click the computer icon placed on the desktop, the computer windows appear. जो कंप्यूटर का एक आइकन बने रहता है उसको आप डबल क्लिक करेंगे तो विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए in the right pane of the computer window double click the drive and then folder where you want to create a folder. यहाँ पे आपको दिया रहेगा hard disk, computer, my computer, hard disk E, hard disk C, जिस तरीके से। तो आप देख सकते हैं आप जाके किस में आपको फाइल और फोल्डर बना, आप उसको क्लिक करेंगे। उसके बाद point to new option in the shortcut menu, और जब भी आप राइट क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा न्यू करके, आप वो बनाएंगे। फिर वहाँ पे देगा click new folder to create a folder. फिर वहाँ पे एक ऑप्शन आता है न्यू फोल्डर करके, आप उसको क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया फोल्डर बन जाएगा। और उसके बाद आप उसका नाम दे सकते हैं, जो भी नाम है आप उसको क्लिक करेंगे तो आप कोई भी नाम दे सकते हैं उस फोल्डर को। और जब भी आप उसको क्लिक करेंगे तो फिर आप उस फोल्डर के अंदर जा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ओपनिंग एन एग्जिस्टिंग फाइल और फोल्डर, कोई ऐसा फाइल और फोल्डर जो पहले से है उसको अगर आपको देखना है तो क्या करेंगे, open the computer window, computer window को खोलेंगे, locate the file और the folder you want to open, ठीक है। सबसे पहले आप सर्च बटन में जाके उसको सर्च कर सकते हैं, या अगर आपने हार्ड डिस्क सी में सेव किया है, डिस्क ई में सेव किया है, तो आप उसमें जाके क्लिक कर सकते हैं और उसके अंदर अगर आपका फोल्डर है तो आप उस फोल्डर में जाके राइट क्लिक करके ओपन कर सकते हैं या डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, ठीक है।
अब देखिए viewing the properties of a file or folder, एक फाइल और फोल्डर की प्रॉपर्टीज़ व्यू करने के लिए क्या करना पड़ता है, right click on the file or folder whose property you want to view, ठीक है। जब भी आप किसी फाइल और फोल्डर का प्रॉपर्टी व्यू करना चाहते हैं तो उस फाइल और फोल्डर में जाके आप राइट क्लिक करेंगे, सिर्फ सिंगल क्लिक करेंगे, ठीक है। एक शॉर्टकट मेनू आ जाएगा, click properties from the shortcut menu, और उस शॉर्टकट मेनू में आएगा प्रॉपर्टीज, जो कि सबसे लास्ट में आएगा ऑप्शन देखो, उसमें आप क्लिक करेंगे। The properties dialog box of the selected file or folders appear, ठीक है। और उसका जो प्रॉपर्टी डायलॉग बॉक्स है वो खुल जाएगा, उसमें आपको उस फाइल की पूरी प्रॉपर्टीज़ बता देगा, ठीक है। अब देखिए रीनेमिंग अ फाइल और फोल्डर, अब कोई भी फाइल और फोल्डर है, जैसे आपने बनाया सना नाम से, अब आपको उसको दूसरे दिन फातिमा के नाम से बनाना है, तो आप क्या करेंगे, right click on the file or folder that you want to rename. जिस भी फाइल और फोल्डर का नाम बदलना है उसमें जाके सिंगल एक बार राइट क्लिक करेंगे, फिर वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, उसमें रीनेम करके एक ऑप्शन आएगा, ठीक है, रीनेम करके एक ऑप्शन आएगा, उसको आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको वो टाइप करने के लिए बोलेगा, फिर आप टाइप करेंगे वहाँ पे, जैसे आपने सना को चेंज करके फातिमा डाला और उसके बाद आपने एंटर की दबा दिया, ठीक है। तो अब उस फोल्डर का नेम सना से फातिमा हो गया, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को आज इतना समझ में आया होगा, बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। Okay, thank you.